पुलिस द्वारा पकड़े गई खेब की सूचना खाद विभाग को दी गई जिसके बाद दो तरह के सेंपल जब्द किये गए मामले में पुलिस ने खोबा लाने वाले सक्स को भी पकड़ा है जिससे लाई गई खेब के संबन में पूंस्ता आच की जाई है पताया जा रहा है कि यह खोबा साधी सीजन में खापाने के लिए लाई गई थी दरहसल यह करवाई गुरुबार को रिवा की विस्विद्याले पुलिस ने की है बताया जा कि चेकिंग के तुरान खोबा से लोट एक वाहन को पकड़ा गया जिसे कामता परशाद नाम के सक्स द्वारा यह खेब साधी सीजन में खापाने के लिए डभावरा से रिवा लाई जा रही थी पुलिस ने वाहन से दो तरह का खोबा जब्द किया है जिसमें एक सफेद खोबा तो दूसरा लाल खोबा मिला है पुलिस की सुचना पर कादिभाग की टीम ने दोनों खोवा के सेंपल जबत किये तो वहीं खोवा अमानक पाय जाने पर जबती की कारवाई भी की गई इधर मामले में खोवा वेवसाईल को पुलिस ने गरफ्तार कर लिया है जिसके बुरुद्ध वैधारिक कारवाई की जा रही है यह विश्विद्ध दाले थाहा चेत्रे में कारवाई हुई है वहां थाहा से सुचना पराप्त होई थी कि डभोरा से कामता परसाथ गुपता को खोवा लेकर के आरा खोवा लाटी बरतीत हो तो उसके सेंपल लिए गए है पर तम जश्टे उसको फैट की कमी बरतीत हो रह कितना वाम कितना बरावा लेट कुंटर के आसपास है कामता परसाथ कुपता डभोरा से लेकर के आ रहा था यह तो उसने नहीं बताया है लेकिन उसने यह बताया है कि हम जगह जगह पर हमारे लोग हैं वो दुकानों में सप्लाई करती है